ओ नो, मैं कब से देख रही हूँ, अभी तक कोई गाड़ी ही नहीं आ रही है। एक तो इतना धूप से परेशान। अरे वाह, किसी का जीप आ गया। मैं मांगती हूँ उसे लिफ्ट। ओए, वहाँ तक मुझे जाना है, आप छोड़ दोगे? हाँ जरूर, क्यों नहीं, मैं बिल्कुल छोड़ दूंगी। आजकल कोरोना के डर से वैसे मैं किसी को लिफ्ट नहीं लेती, पर मुझे तुम अच्छी लगी तो ले लिए। ओके मैम, thank you यहाँ तक छोड़ने के लिए, thank you. अरे रुमा, तुम क्या कर रही हो? अरे चाय बना रही हूँ। अरे रुमा, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। हाँ बोलो ना, क्या बात है? तुम कोरोना के बारे में जानती हो? हाँ मैंने तो सुनी है, पर मुझे पता नहीं कि कोरोना कैसे होता है। अरे मेरे घर के बगल में एक चांदनी की बेटी है, उसे कोरोना हो गई है। अगर तुम्हें सांस लेने में प्रॉब्लम या तुम्हें छींक आती है, खांसी हो रही है, तो तुम समझ जाना कि कोरोना वायरस है और तुम मेडिकल चेकअप करा लेना। मैं यही तुम्हें बताने आई थी। मैं जा रही हूँ अब। सॉरी, मैं आपसे बार बार लिफ्ट मांग रही हूँ। कोई बात नहीं।
ये सलोनी है और सलोनी हमेशा प्रतिदिन एक बार यहाँ मंदिर में अपने भोलेनाथ शिव भगवान की एक बार पूजा करने के लिए आती है।
प्रभु, आप मेरे घर में हर किसी को सुख शांति से एवं मेरी बेटी को आप किसी भी कोई भी दुविधा में ना डालना। मैं आपसे हमेशा विनती करती हूँ प्रभु कि मेरी बेटी को मेरे से अलग मत करना, क्योंकि मेरे बेटी के अलावे मेरे घर में कोई नहीं है।
और ये उनकी बेटी अंजलि।
मम्मी आप कहाँ हो? मम्मी मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मम्मी आप कहाँ हो? जल्दी आओ ना प्लीज मम्मी। बेटी मैं थोड़ी मंदिर गई थी ना, इसीलिए लेट हो गया। मैं तुम्हारे लिए तो जाता हूँ बेटी, तुम सिर्फ मेरे अलावे, तुम्हारे अलावे मेरे घर में और कोई नहीं है ना बेटी। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे हमेशा साथ रहो, इसीलिए मैं तुम्हारे लिए अपने भोलेनाथ से आशीर्वाद लेने गई थी। ये प्रसाद ले लो बेटी।
माँ मुझे नहीं खाना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मैं जा रही हूँ।
और वो आते ही सो जाती है।
बेटी तुम खाना तो खा लो, थोड़ी सा थोड़ी सी खा लो ना बेटी, तुम सुबह भी नहीं खाई थी और अभी भी नहीं खा रही है, प्रसाद भी नहीं ली। ओ माँ मैं आ जाऊंगी थोड़ी देर में, तुम चली जाओ ना। ओके आ जाना बेटी।
Two thousand years later.
बेटी लगता है तुम्हें बहुत ही ज़्यादा तबीयत खराब हो रही है। मैंने तुम्हें प्रसाद भी दिया था पर तुमने मना कर दी। तुम उसे खाती तो ठीक हो जाती। मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ। ओके। हेलो डॉक्टर साहब, मेरी बेटी को बहुत बुखार है, आप खांसी भी है, आप उसे आके दवाई दे दो।
डॉक्टर साहब थोड़ी देर में ही अंजलि की माँ से आ जाता है। डॉक्टर इसे पूछता है, अंजलि बेटी तुम्हारा तबीयत कैसा है? टेंशन ना लो, मैं आ गया हूँ, सब ठीक हो जाएगा। रुको मैं चेक करता हूँ, अभी ठीक कर देता हूँ बेटी मैं तुम्हें। कौन सी बीमारी तुम्हें है मैं देखता हूँ। ओ my God, तुम ही तो कोरोना से इन्फेक्टेड हो। ओ नो। क्या हुआ डॉक्टर साहब, मेरी बेटी को कौन सी बीमारी है और ये कब तक ठीक हो जाएगी? मैडम जी मुझे माफ़ कर देना, इसका इलाज मेरे पास नहीं है, इसके लिए मुझे कुछ करना होगा। तब तक आप इसे गर्म पानी देते रहना, मैं जा रहा हूँ। एक दिन सलोनी की फ्रेंड भी रोड में खड़ी रहती है और सलोनी पास से गुजरती है और बोलती है,
अरे तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? कुछ नहीं। और कैसी हो बताओ? मेरे घर में तो सब ठीक है, तुम बताओ तुम्हारे घर में कैसी है? मैं क्या बताऊँ, मैं तो ठीक हूँ, पर मेरे घर में मेरी बच्ची ठीक नहीं है, वो बहुत तबीयत खराब है उसको। सभी लोग कोरोना वायरस है बोलते उन्हें, और डॉक्टर भी बोला था। ये क्या होता है कोरोना, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और तुम्हारी बेटी को कोरोना हो गया है? अरे उसे तुम बड़े डॉक्टर को जाके चेक कराओ। मैं नहीं मानती हूँ, ये कोरोना यूं ही ठीक हो जाएगा, मैं मंदिर जा रही हूँ। अरे तुम पछताओगी। हे मेरे प्रभु, आप मेरी बेटी को इतनी तबीयत खराब है, आपसे मैं हमेशा विनती करती हूँ, पर मेरी बेटी को ठीक कर दो।
बेटी, लगता है अब तुम्हें बहुत ज़्यादा असर कर रहा है। मैं फिर से डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ। डॉक्टर साहब, मेरी बेटी को प्लीज़ आके देख लो, प्लीज़ डॉक्टर साहब।
फिर डॉक्टर ने अपने टीम के साथ वो अपने जीप लेकर इस लड़की के घर पहुंच जाता है। डॉक्टर साहब आ जाते हैं अपने टीम के साथ सलोनी के घर। मैम, क्या आप ही यहाँ से हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में कॉल की थी?
हाँ डॉक्टर साहब, मैं ही यहाँ से कॉल की थी। मेरी बेटी की बहुत तबीयत खराब है।
सलोनी के कुछ भी पता नहीं होता है कोरोना के बारे में और अपनी बेटी की चेकअप ठीक से वो नहीं कराती है। और किसी ने डॉक्टरों को यहाँ बताया था कि यहाँ एक मरीज को कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है और यहाँ पे डॉक्टर आते हैं और ये कॉल भी करती है जिन्हें यहाँ आना था डॉक्टरों को। बेटी अंजलि, तुम डरो मत, तुम ठीक हो जाएगी। मैम सलोनी, आपने बहुत ही गलती कर किए हो, आपको बताना चाहिए था कि आपकी बेटी को कोरोना हुआ है, पर आपने इसे छुपा के क्यों रखी हो?
मम्मी, मुझे नहीं जाना इन लोगों के साथ।
देखो अंजलि बेटे, तुम यहाँ से अगर नहीं गई तो यहाँ सभी लोगों को इन्फेक्टेड हो जाएगा कोरोना वायरस। तो अब तुमको यहाँ से हम लोग कहीं दूर ले जाएंगे और तुमको वहाँ तुम्हारी जो एंटीडोट बनाएंगे और तुम्हें ठीक करने की कोशिश करेंगे। तुम हमारे साथ चलो। और अंजलि को डॉक्टर और नर्स दोनों मिल के उसे लेके चल चले जाते हैं और उसे शहर से कहीं दूर जगह लेके उसे रखा जाएगा और उसे अब इस जीप से।